फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। एक बार बनाएँगे तो बच्चों का तो ये फेवरेट हो ही जाएगा, साथ में ये बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। बच्चे बाहर का पास्ता नूडल्स खाना भूल जाएँगे। तो चलिए बनाने में देरी क्यों, बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए यहाँ मैं 200 ग्राम गाजर ली हूँ। ये ऑरेंज वाला गाजर है, आप लाल वाले गाजर का भी यूज कर सकते हैं। गाजर का जो ऊपर वाला साइड होता है और नीचे का थोड़ा-थोड़ा करके हमें दोनों तरफ से काट लेना है। गाजर को अब छिलना है। यहाँ पर मैं गाजर को अच्छे से छील ले रही हूँ। देखिए यहाँ पर गाजर अच्छे से छिल गया है। बाकी के बचे गाजर को भी मैं यहाँ पर छील ली हूँ और धुल ली हूँ। अब हमें गाजर को इस तरह से पतले पतले राउंड शेप में काटना है। ऐसे गाजर को हमें पतले पतले राउंड शेप में काटना है। यहाँ मैं पूरे गाजरों को काट ली हूँ। इधर साइड में मैं एक गिलास पानी रख दी थी बॉयल होने के लिए। यहाँ देखिए पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। अब मैं गाजर को पानी में डाल दूँगी। इसे हमें सात से दस मिनट के लिए अच्छे से पकाना है ताकि गाजर अच्छे से पक जाए। गाजर यहाँ अच्छे से पक रहा है और सात से दस मिनट हो गए हैं। अब इसे हम चेक करते हैं कि गाजर अच्छे से पका है या नहीं। देखिए यहाँ पर गाजर अच्छे से पक गया है। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, इसे ओवर कुक नहीं करना है। इस स्टेज पर हम गैस ऑफ कर देंगे और गाजरों को हम छान लेंगे। यहाँ पर मैं गाजरों को अच्छे से छान ले रही हूँ। पूरे गाजरों को छानने के बाद जब ये हल्का ठंडा हो गया है, इसे हम एक मिक्सर जार में डाल देंगे और इसका एक फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। यहाँ देखिए गाजर को मैं पीस ली हूँ। एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। इसमें कोई गाजर के चंक्स नहीं होने चाहिए। पीसने के बाद इसे एक बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर दी हूँ और 130 ग्राम में इसमें कॉर्नफ्लोर मिला दे रही हूँ। इन दोनों को अच्छे से हमें मिक्स करना है और इसका हमें एक डो तैयार करना है। इसे मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ। अब इसे मैं हाथ से मसल मसल कर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करूँगी। यहाँ पर देखिए डो हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसमें से थोड़ी सी लोई लेकर ऐसे मैं गोल गोल लोई बनाऊँगी और सबसे छोटी वाली फिंगर से मैं बीच में प्रेस कर दूँगी ऐसे। ये देखिए ऐसे ही डिज़ाइन को हमें बनाना है। इसे मैं प्लेट में रख दूँगी। अब मैं दूसरा आपको बनाकर दिखा रही हूँ। जब भी आप ये डिज़ाइन बनाएं आप हाथों में हल्का सा तेल लगा लें। देखिए ऐसे ये दूसरा भी बनकर तैयार हो गया है।
एक और मैं आपको दिखा रही हूँ, फिर हाथों में तेल लगाकर थोड़ी सी लोई ली हूँ और गोली बनाकर बीच में छोटी फिंगर से प्रेस कर दी हूँ। देखिए, ऐसे ही हाथों में थोड़ा थोड़ा तेल लगाकर हमें पूरी डिज़ाइन को बना लेना है। ऐसे देखिए, यहाँ मैं पूरे डिज़ाइन को बना ली हूँ। तब तक इधर मैं साइड में एक गिलास पानी रख दी थी बॉयल होने के लिए। पानी बॉयल हो गया है। जो मैं ये गाजर की डिज़ाइन बनाई हूँ, इसे मैं पानी में डाल दूँगी। इसे हमें पाँच मिनट तक बॉयल होने देना है। यहाँ पाँच मिनट हो गया है, ये अच्छे से पक गया है। इसे अब हम छान कर दूसरे बर्तन में रख देंगे। यहाँ देखिए, इन सबको मैं अच्छे से छान ली हूँ। ये एक कटोरे में पानी है, उसमें मैं कुछ आइस क्यूब डाल दी हूँ। अब ठंडे ठंडे पानी में हमें ये पूरे डिज़ाइन को डाल देना है और थोड़ी देर में इसे हम छान कर निकाल लेंगे। हमें इसे अच्छे से छानना है ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। इसे अच्छे से मैं छान कर निकाल ली हूँ। अब दूसरे बाउल में एक चम्मच कश्मीरी मिर्च, एक चम्मच पिसी चीनी, एक चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच टमाटो केचप, स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि अब तक मैं नमक नहीं डाली थी। फिर इधर एक पैन में मैं तीन से चार चम्मच तेल डाली हूँ। तेल स्मेल वाला ना हो, जैसे सरसों का तेल। फिर पाँच से छः लहसुन की कलियों को पतला काट कर डाल दी हूँ और मिक्स कर दी हूँ तेल में। अब मैं इसमें ये हरा प्याज है, इसे डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। इन सारी चीज़ों को हमें कोई भूनना नहीं है, बस तेल में अच्छे से मिक्स करना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब जो बाउल में हम मिर्च, चीनी, सोया सॉस, टमाटो केचप डाले थे, उसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें जो ये डिज़ाइन बनाकर तैयार किए थे उसे डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। यहाँ ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। इसे अब हम सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए इसे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये सभी का फेवरेट होने वाला है। इसे मैं हरे प्याज से गार्निश कर दे रही हूँ। देखिए हमारी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.